मेरे किताब के शुक्राइब नाम है बर्क हेजिस, सबसे ज्यादा पिकने वाली किताब The Parable of the Pipeline का लेखक मेरे किताब की शुरुआत होती है पैबलो और ब्रूनो की कहानी से जो दो अलग रास्तों से अपने पैसे कमाना चाहते थे आप जो देखने वाले हैं वो एक मज़ेदार अनिमेटिड कहानी है तो आराम से बैठिए और जीवन को बदलने वाले इस सबक को देखें Parable of the Pipeline दूर एक सुन्दर वादी के पास एक गाउ में दो मित्र रहते थे पैबलो और ब्रूनो ये दो नौजवान एक बेहतर जिंदगी का सपना देखते थे हमेशा अपने सपनों के बारे में बाते करते कि कैसे गाउ में वो दो सबसे ज्यादा सफल बने वो मेहनत करने से नहीं डरते थे बस अपने लक्षियों और सपनों को पूरा करने के लिए अफसर की तलाश करते हलो दूस्तों अगे आप सभी लोगों का तैपनी से स्वागत करते हूँ आप सब लोगों का स्वागत है और इतने भी लोग चैनल पर पहली बार आए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें क्योंकि आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो और आज का वीडियों के मुख्या ने उन दोनों को बबबर के उपस धिर्थ जरने से गाव में पानी लाने का काम सौप दिया वो जितना पानी लाएंगे उतने ही पैसे मिलेंगे ब्रूनो और पैबलो उत्सा के साथ काम पर लग गए रोज सुबह से शाम तक वो बाल्टियों में पानी भर कर लाते वो दोनों बड़ी मेहनत करते थे और शाम को अपने अपने घर लोट जाते ब्रूनो अपने काम और पैसे दोनों से खुश था उसे यकीन था कि अपने कमाए पैसों से वो अपना सपना पूरा कर पाएगा ब्रूनो ने सोचा बड़ी बाल्टियों से वो और भी ज्यादा पानी भर सकेगा ज्यादा पैसों से एक गाए और फिर एक घर का सपना वो पूरा कर पाएगा लेकिन पैबलो खुश नहीं था शाम होते होते उसकी पीठ और हाथों में दर्ध होता और वो थक भी जाता किसी आसान तरीके से पैसे कमाने के बारे में वो सोचने लगा एक दिन पैबलो के मन में विचार आया परवत की जील से गाउं तक पानी पहुचाने के लिए पाईपलाइन के निर्मान का विचार इस पाईपलाइन से गाउं में पानी आएगा वो भी बिना कोई बाल्टी उठाए बड़े उत्साह के साथ वो अपने विचार को कारे में बदलने के बारे में सोचने लगा जाहिर है पैबलो ने अपने मित्र ब्रूनो को इस काम के बारे में बताया और उसे पाइपलाइन के निर्मान में मदद भी करने को कहा ब्रूनो को ये एक पागलपन लगा ब्रूनो सिर्फ आज कमाए पैसों से क्या करे यही सोचता उसे लगा पाइप लाइन का निर्माण करते करते वो अपने लक्षियों को जल्द ही पूरा नहीं कर पाएगा ब्रूनो ने बड़ी बाल्टियां लाई ताकि वो और ज्यादा पानी भर कर ला सके उसे यकीन था कि इस तरीके से वो ज्यादा पैसे कमा पाएगा पैबलो ने अकेले ही पाइप लाइन का निर्माण करने का निश्चे किया पैबलो जानता था कि उसे पूरा करने में उसे कई साल लगेंगे लेकिन उसका मन अपने लक्ष पर केंदरित था पहले की तरहां वो रोज पानी लाता था लेकिन सब्ता के अंत में खाली समय में वो जमीन खोद कर पाइप लाइन बनाने लगा पहले महीने में पैबलो ज्यादा काम नहीं कर पाया ब्रूनो और बाकी गाउँ वाले हसते और उसका मजाख उड़ाते वो कहते वो देखो पैबलो दो पाइप लाइन मान इस दोरान ब्रूनो की कमाई दुगनी हुई उसने गाए खरी दी और एक बड़ा घर भी उसकी जीवन शेली बदल गई काम के बाद वो बार में बैठता अब वो अपनी कमाई पर जीने लगा लेकिन ब्रूनो को इसका एहसास नहीं हुआ कि रोज बार्टियां उठाते उठाते उसका शरीर ठक गया था चेहरे पर भी ठकान दिखाई देती अब वो कम पानी लाने लगा हर महीने पैबलो काम करता रहा जल्दी एक साल बीथ कया फिर दूसरा साल आखिरकार पैबलो ने पाइपलाइन का निर्मान पूरा किया बाल्टियों की बजाए पैबलो पाइपलाइन के जरीए गाहों तक पानी पहुचाने लगा पैबलो अब काम नहीं करता था वो आराम करता था तब भी पानी बहता था पैबलो बहुत खुश था अपने ग्यान, दृड़ता और मेहनत पर उसे गर्फ था पाइपलाइन से पानी बहने लगा और उसे पैसे मिलने लगे ब्रूनो और पैबलो की कहानी जीवन का प्रतिबिम्भ है पैसे कमाने के लिए लोग क्या करते हैं? इसका नौकरी एक प्रतीक है बाल्टियों का प्रयोग कर ब्रूनो अपने पैसे कमाता था पैसों के बदले वो जहरने से पानी भर कर गाउं में लेकर आता ज्यादा पैसे कमाने के लिए उसे या तो जहरने से गाउं तक ज्यादा चक्कर काटने पड़ते या फिर बड़ी बाल्टियां लेनी पड़ती असली जीवन में ज्यादा पैसे कमाने के लिए ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ये एक आम बात है मिसाल के तौर पर ज्यादा समय तक काम करना या एक और नौकरी करना ज्यादा पैसे वाले रुथबे को सुईकार कर, हम भी अपनी बाल्टी का आकार बड़ा करते हैं हम मेंसे कई ब्रूनों की तरहां पैसों के बदले अपना समय देते हैं हम जानते हैं कि हर व्यक्ति के पास एक पूरे दिन में सिर्फ 24 घंटे होते हैं और ये सारा समय काम में बिताना संभव नहीं है सबसे कठिन समय तब आता है जब पैसों के बदले हम उम्मर, सेहत और बाकी कारणों से अपना समय नहीं दे पाते हैं तब हमें पैसे मिलना बंध हो जाता है अब पैबलो ने क्या किया? इस पर गोर करें पैबलो ने थोड़े पैसों के बदले अपना सारा समय नहीं दिया बल्कि थोड़ा समय पाइपलाइन के निर्माण में लगाया उसे मालूम था इस पाइपलाइन के जरिये उसे ज्यादा पैसे मिलेंगे उसे पता था कि किसी दिन शायद उम्र या बिगरती सेहत के कारण वो पैसों के बदले अपना सारा उपलब्ध समय नहीं दे पाइगा पैबलो को पता था कि पाइपलाइन के विचार को कारे में बदलने के लिए ही उसे मेहनत करनी होगी पाइपलाइन बन जाने के बाद उसे सिर्फ पानी के बहाव की ओर ध्यान और निर्देशन का काम करना होगा इससे उसे नियमित रूप से पैसे मिलेंगे पैबलो ने हमें सिखाया कि कैसे पैसे कमाने के लिए हमें हमेशा अपना सारा समय नहीं देना परता है सच मुछ और भी कई तरीके हैं अब आप ही बताईए क्या आप अभी भी ब्रूनों की तरहां पैसों के बदले अपना सारा समय देते हैं या फिर आप पैबलो बनना चाहते हैं यदि पैबलो की तरह आप भी खुद एक पाइपलाइन का निर्मान करना चाहते हैं तो उनसे संपर्क करें जिन्होंने आपके सामने ये विचार प्रस्तुत किया आप पाइपलाइन का निर्मान आज ही कर सकते हैं हलो दूस्तों अगे मैं आप सभी लोगों का तया दिल से स्वागत करता हूँ हमारे सेफ शॉप नूमर बन ओफिसियल चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है और इतने भी लोग चैनल पर पहली बार आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आने वाली कोई भी वीडियो आप से मिस ना हो और आज का वीडियो आपको कैसा लगा कोमेंट बॉक्स में हमें कोमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा ज्यादा शेयर करें थेंक यू धन्यवाद